और एक बड़ा सवाल कि शहडोल में आखिर कब थमेगा बच्चों की मौत का सिलसिला? ये हम इसलिए सवाल उठा रहे हैं क्योंकि लगातार बीते दिनों जो खबरें शहडोल के स्वास्थ्य केंद्र से आई है वो कुछ परेशान करती है और बहुत सवाल खड़े करती है। लगातार बच्चों की मौत हो रही है, सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब खबर मिल रही है स्वास्थ्य केंद्र, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बुढ़ार में एक और बच्चे की मौत हो गई है। अस्पताल में भर्ती चार माह के बच्चे ने दम तोड़ दिया है। परिजन ने अस्पताल प्रबंधन पर लापरवाही का आरोप लगाया है। परिजन कह रहे हैं कि बच्चे का बगैर इलाज किए अस्पताल से भगा दिया। NHM MD छवि भारद्वाज के दौरे के चलते इलाज नहीं किया। और इधर आज ही की बात है, स्वास्थ्य मंत्री ने भी यहां दौरा किया। लापरवाही के चलते स्वास्थ्य मंत्री ने यहां के सीएमएचओ और सिविल सर्जन को हटा दिया, कार्रवाई भी हुई है। लेकिन दूसरी तरफ बच्चों की मौत के मामले लगातार बढ़ रहे हैं, थमने का नाम नहीं ले रहे हैं।
यहाँ की व्यवस्थाओं को ठीक करने के लिए हमने यहाँ एक नया वार्ड भी हम लोग मेडिकल कॉलेज में 20 बच्चों के लिए और बढ़ा रहे हैं और एंबुलेंस की भी व्यवस्था कर रहे हैं। हमने मेडिसिन, टेलीमेडिसिन की सेवाओं को भी लागू करना चाह रहे हैं।
सर अभी कोई कार्रवाई की गई है सी एम एच ओ या सिविल सर्जन?
हाँ, C M H O civil surgeon को भी हटाएंगे और दूसरे पदस्थ करेंगे।
इस खबर पर ज्यादा बातचीत करने के लिए हम रुख करेंगे विशेष संवाददाता जुगल किशोर शर्मा हमारे साथ इस वक्त लाइव जुड़ गए हैं ज्यादा बातचीत करने के लिए। जुगल, एक मोटा आंकड़ा हम देखें तो बीते 26 नवंबर से अब तक करीब 14 बच्चों की मौत हो गई है। लगातार सवाल भी खड़े हो रहे हैं, स्वास्थ्य विभाग अपनी तरफ से पल्ला झाड़ लेता है, स्वास्थ्य मंत्री एक प्रतिक्रिया देते हैं, कार्रवाई भी होती है, लेकिन जो नहीं होता है वो होता है कि बच्चों की मौत नहीं थमती है। कहां कमी आप पा रहे हैं, कहां गलती किसी की पा रहे हैं, क्या है पूरा अपडेट?
देखिए, निश्चित रूप से दीपक, स्वास्थ्य मंत्री ने एक बड़ी कार्रवाई की है, सीएमएचओ को हटाया गया है, सिविल सर्जन को हटाया गया है, लेकिन बात इतनी है कि क्या आप उस जड़ तक पहुंच चुके हो जिसके कारण ये सब बच्चों की मौत हो रही है? क्या आप उस समस्या का निदान कर पाए हो? क्या कार्रवाई महज कर देने से क्या बच्चों की मौत का जो आंकड़ा है वो थम जाएगा? सवाल ये खड़ा होता है कि आप स्वास्थ्य सुविधाएं की बढ़ोतरी कितनी कर रहे हो, आप सुविधाएं कितनी दे पा रहे हैं, आप ये जो बच्चों की मौत के पीछे का कारण समझने और उस कारण का उपचार करने की व्यवस्था आपने क्या की है? सिविल सर्जन और सीएमएचओ को हटा देना मात्र इससे हम, मैं समझता हूं कि इसका हल नहीं है। हल है स्वास्थ्य सेवाओं में वृद्धि करना और स्वास्थ्य सेवाओं में सुचारू रूप से उसका क्रियान्वयन हो, क्योंकि शहडोल में जिस तरह की घटना हो रही है, बच्चों की मौत के मामले सामने आ रहे हैं, उससे ये नहीं लगता कि आखिर जो हम उस कारण को पकड़ पाए हैं, सरकार और स्वास्थ्य विभाग उस कारण को नहीं पकड़ पाया है जिस कारण बच्चों की मौत हो रही है। क्योंकि जिस जब बच्चों की मौत होना शुरू हुई थी उसके बाद से ही लगा, सरकार लगातार सक्रिय थी, स्वास्थ्य मंत्री लगातार मॉनिटरिंग कर रहे थे, लेकिन एक के बाद एक लगातार बच्चों की मौत हो रही है।
जी।
आज जब गृह मंत्री, जब स्वास्थ्य मंत्री निरीक्षण कर रहे हैं, स्वास्थ्य मंत्री ने तमाम व्यवस्थाएं देखी हैं, उसके बावजूद भी एक बच्चे की मौत हो गई है। तो हम आ, क्या सरकार उस जड़ तक पहुंच पा रही है या उस जो कारण है उस कारण तक पहुंच पा रही है, ये जरूर समझना होगा। कार्रवाई जरूर हुई है, सीएमएचओ को हटाया गया है, सिविल सर्जन को हटाया गया है, लेकिन इनको हटाने से काम नहीं होगा, काम होगा स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार की तरफ करने बढ़ने से।
ये ये बिल्कुल आपने ठीक बात कही जुगल। मैं समझता हूं कि दर्शक भी एग्री करेंगे इस बात से कि महज कार्रवाई करने से या सीएमएचओ को, सिविल सर्जन को हटा देने से नहीं होगा। हमें बच्चों की मौत ना हो इस पर सरकार या शासन क्या एक्शन लेती है। क्या आप मानते हैं कि एक सर्वे कराया जाए या फिर एक टीम अलग अलग इलाकों में भेजी जाए? क्योंकि मेरी खुद सीएमएचओ जो जिन्हें हटाया गया उनसे बातचीत हुई, सीएमएचओ साहब कहते हैं कि यहाँ बच्चों की मौत इसलिए हो रही है क्योंकि निमोनिया सबसे बड़ा कारण है और बच्चे क्रिटिकल स्टेज में आते हैं, इसलिए हम पूरी कोशिश करते हैं लेकिन बच्चे बच नहीं पाते हैं। तो क्रिटिकल स्टेज में बच्चे ना आए, इसके लिए क्या एक आपको लगता है सर्वे की या टीम गठित की या इसकी जरूरत पड़ती है शासन को और प्रशासन को अपने लेवल पर करना चाहिए?
जी हाँ, देखिए निश्चित रूप से देखिए कोई भी अगर कोई ऐसी घटनाएं हो रही हैं या किसी तरीके से इस तरह मौत हो रही है तो हमको उसकी जड़ तक जाना बेहद ज़रूरी होगा। क्या वो बच्चे निमोनिया से ग्रसित हैं और गंभीर अवस्था में उस जहां मौत हो रही है उस अस्पताल आ रहे हैं, बच्चों को क्या प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं मिल रहा है, क्या वहाँ स्वास्थ्य सुविधाएं इतनी बेहतर नहीं है कि बच्चों को अगर क्रिटिकल कंडीशन में है तो उनका स्वास्थ्य सुधार हो सके या उनके उनको प्रॉपर इलाज मिल सके। अगर प्रॉपर इलाज उस वहाँ व्यवस्था नहीं है तो हम रेफ़र करने की व्यवस्था हमारे पास कितनी है, हम कितनी जल्दी गंभीर जो रोगी होते हैं या गंभीर बच्चे होते हैं हम उनको कितनी जल्दी रेफ़र करके स्वास्थ्य सुविधाओं में बढ़ोतरी कर सकते हैं या ऐसी जगह उन्हें भेज सकते हैं जहाँ स्वास्थ्य सुविधाएँ बेहतर है। ये एक पूरी प्रक्रिया है, ये एक सिस्टम है, इस सिस्टम को सुधारना होगा, ना कि किस केवल कार्रवाई कर देने से काम चलेगा।
बिल्कुल।
उस सिस्टम को सुधारने के लिए मेहनत लगेगी, उस सिस्टम को सुधारने के लिए प्रयास करने होंगे।
जी। बिल्कुल ठीक कहा आपने जुगल। और मुझे ये भी याद है शासन स्तर पर एक रिव्यू हुआ था जिसमें पाया गया था कि मैदानी अमला सचेत होता तो बच्चों को सही समय पर अस्पताल पहुंचा दिया जाता और शायद बच्चों की जान बच सकती थी। मैदानी अमले को मजबूत होने की और जागरूक होने की जरूरत है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका जुगल हमारे साथ इस खबर पर बातचीत करने के लिए। तो कुल मिलाकर बात इतनी है कि बच्चों की मौत के मामले में इधर दूसरी तरफ डिप्टी डायरेक्टर रीवा की अगुवाई में जांच करने आई स्वास्थ्य महकमे की टीम, संभागीय टीम ने हाल ही के दो दिन पहले बात है जब अपनी रिपोर्ट शासन को सौंपी थी और उस रिपोर्ट में ये खामी पाई गई थी, ये माना गया था कि जो रिव्यू रिपोर्ट आई है उसमें जो मैदानी अमला है उसकी लापरवाही भी सामने आई है। मैदानी अमला अगर एक्टिव होता, सचेत होता, बच्चों को समय पर अस्पताल पहुंचा दिया जाता तो शायद आज इतने बच्चों की जान नहीं जाती। इस रिपोर्ट में शहडोल जिला चिकित्सालय में बाल रोग विशेषज्ञ नहीं होने, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाते हुए मेडिकल कॉलेज में भी एसएनसीयू, एसएनसीयू यानी जहां नवजात शिशु जो होते हैं, बच्चे होते हैं, उनके ट्रीटमेंट के लिए उन्हें रखा जाता है, एक अलग से वार्ड होता है, वहां पर जल्द ही इस तरह के एसएनसीयू को शुरू करना ये एक प्राथमिकता होनी चाहिए। चिकित्सालय में जल्द ही पीडियाट्रिशियंस, जो पीडियाट्रिशियंस होते हैं उनकी नियुक्ति किया जाना चाहिए। अब आपको दो तस्वीरें हम दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री Dr Prabhuram Chaudhary खुद शहडोल पहुंचे क्योंकि मामला बढ़ गया। बीते 26 नवंबर से करीब करीब बीते 12 से 13 दिनों में यहां पर 14 बच्चों की मौत हो गई है। मामला गर्माता गया, मीडिया में यह मामला आया, स्वास्थ्य अधिकारियों पर सवाल खड़े हुए, उसके बाद खुद स्वास्थ्य मंत्री को यहां पर दौरा करने जाना पड़ा। स्वास्थ्य मंत्री पहुंचते हैं, कुछ खामियां पाते हैं, सीएमएचओ को हटा देते हैं। दूसरी तरफ तस्वीर आप देखिए, आज ही की बात है, एक और बच्चे की मौत हो जाती है। अब किसे जिम्मेदार ठहराएं, किसकी लापरवाही सामने आ रही है? क्या महज कार्रवाई करने से या सीएमएचओ साहब को पद से हटाने से मौत का सिलसिला थम जाएगा? ये बड़ा सवाल है। और इधर इस पूरे मामले में हालांकि शासन प्रशासन जरूर कार्रवाई की बात कह रहा है, डेवलपमेंट हम सुधार करेंगे इसकी बात कह रहा है, लेकिन छवि भारद्वाज ने भी इस पूरे मामले में जांच की है, उनका क्या कहना है आपको सुना देते हैं।
जो वहाँ पर और वहाँ पर जो उपलब्ध व्यवस्थाएं थी वो बहुत ख़राब थी। तो आज के पूरे टूर के आधार पे और यहाँ सी एच सी बुढ़ार में जो व्यवस्थाएं हैं उसके आधार पे कुछ कार्रवाइयाँ हम लोग करेंगे, कुछ निर्णय लेंगे। आ, लेकिन ये ज़रूर है कि अभी बहुत सारा स्ट्रेंथनिंग की आवश्यकता है। जो व्यवस्थाएं हमने राज्य से बनाकर दी हैं उनको ज़मीनी स्तर पर उतारने में बहुत और मेहनत किए जाने की आवश्यकता है।
बच्चा मृत अवस्था में आ गया था। उन्होंने बताया कि वो किसी झोला छाप के पास पिछले तीन दिनों से इलाज करवा रहे हैं और यहाँ पर जब आया तो वो मृत था। जी नहीं, ऐसा नहीं है, मैंने देखा है, मैंने उन्हें बताया है कि वो मृत अवस्था में। मैंने बीएमओ साहब को बताया, बीएमओ साहब ने भी उनको कंफर्म किया है कि मृत अवस्था।